क्रूज ड्रग्स केस में आर्यन खान ड्रग्स मामले की जांच कर रहे NCB के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede को लेकर कई आरोप लग रहे हैं। sameer wankhede की धर्म को लेकर, जांच को लेकर आरोप लग रहे हैं। इस पूरे मामले में उनकी पत्नी kranti Wankhede का हर आरोप पर क्या कहना है, एक एक करके सुनिए।
ऐसा लगता है कि समीर जी को अपना काम करने से रोका जा रहा है, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है। उन्हें अपना काम करने दीजिए। जो इंसान पिछले पंद्रह सालों से ईमानदारी से काम करते आ रहा है, उसे अब जाके ही क्यों टारगेट किया जा रहा है? और ऐसे नहीं है कि उसने अपने आप को प्रूव नहीं किया है, उसने बार बार अपने आप को प्रूव किया है। उन्होंने मेडल्स जीते हैं अपने काम के लिए और उन्होंने अपने आप को एक नॉन करप्ट ऑफिसर करके प्रूव किया है। आप जाके किसी से भी पूछ लीजिए। और ये एक्सटॉर्शन का ये जो एलिगेशन लगा रहे हैं उनके ऊपर, ये ये टोटली फर्जी है और ये टोटली गलत है, क्योंकि अगर एक्सटॉर्शन के ही बिजनेस में अगर समीर होते तो आज हम लोग तो महलों में रह रहे होते, लेकिन हम लोग तो हमारे एक छोटे से घर में रहते हैं, हमारे पास गाड़ियों की फ्लीट्स होती, लेकिन हम तो हमारी छोटी सी गाड़ी में घूम रहे हैं। ऐसा क्यों?
ये sameer wankhede की पत्नी है kranti Wankhede. समीर की दूसरी पत्नी है kranti Wankhede. sameer wankhede की पहली शादी जिनसे हुई, उनका नाम शबाना कुरैशी है। क्रांति ने साफ किया कि sameer wankhede हिंदू परिवार में पैदा हुए थे। इसके बारे में क्रांति ने क्या कुछ कहा वो भी सुनिए।
क्योंकि आप जाके किस किस का मुंह पकड़ोगे और आप किस किस को जाके क्या बोलोगे। आज मेरे फादर इन लॉ जो सत्तर साल के हैं, आज अपनी फाइलें लेके बैठे हैं, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स बता रहे हैं कि ये मेरा सर्टिफिकेट है, ये यहाँ पे लिखा है कि हम हिंदू हैं, ये यहाँ पे लिखा है कि मेरा नाम है ज्ञानदेव कचरूजी वानखेड़े और Sameer is a born Sameer Gyandev Wankhede जो एक हिंदू आदमी है। ये सारी चीजें आज हमें प्रूव करनी पड़ रही है और वो किस लिए? सिर्फ समीर की ईमानदारी की वजह से, सिर्फ जस्ट because कि वो ईमानदारी से अपना काम कर रहा है। ऑफ कोर्स शादी हुई थी, शबाना कुरैशी उनका नाम है। इधर मुझे इस बात का भी बुरा लग रहा है कि एक औरत की प्राइवेसी को आप ऐसे चौराहे पे लाके रख देते हैं। वो एक मुस्लिम लेडी है, बहुत ही रिस्पेक्टेड डॉक्टर है। आप, आपने ये एक बार भी नहीं सोचा कि क्या वो औरत मूव ऑन कर चुकी है अपने लाइफ में? क्या उसकी कोई पर्सनल रिलेशनशिप या कोई भी पर्सनल लाइफ है नहीं कि उसका फोटो आपने छाप दिया? क्या है अगर वो नहीं चाहती है कि उसकी एक्स लाइफ उसके आंखों के सामने आए? ये नहीं सोचा, बस एक फोटो मिल गया तो डाल दिया। ऐसे ही इनसेंसिटिव आरोप समीर पर लग रहे हैं, इनसेंसिटिव मीडिया पोर्शंस उसके बारे में images and all that portray की जा रही है उसको सिर्फ अपने uh, राह से भटकाने के लिए। And at the same time आपने मुझसे अभी कहा कि आपने ये मदर के बारे में तो छुपा दिया था, मदर के बारे में क्या छुपाना है? क्या आपको चार दिन पहले की न्यूज पता नहीं है जब वो कब्रिस्तान जा रहे थे अपनी माँ से रोज मिलने के लिए, उनकी माँ का इंतकाल हो चुका है तो उनकी माँ को दर्शन लेने के लिए रोज सवेरे वो जाते हैं, तो ये आप तो, तो पूरी जनता को मालूम है कि वो आ, आ, मेरी मदर इन लॉ मुस्लिम है, इसमें क्या छुपाने वाली बात होगी और क्यों छुपाए?
समीर पर सर्टिफिकेट को लेकर भी आरोप लग रहे हैं कि सर्टिफिकेट पर समीर दाऊद वानखेड़े लिखा है, तो इसके बारे में उनकी पत्नी क्रांति वानखेड़े का क्या कहना है वो सुनिए।
तो ये मुझे पता नहीं इन लोगों ने कैसे प्रोक्योर किया है या कैसे इसको तैयार किया गया है या इसको किसी ने रात भर बैठ के बनाया है या क्या किया है, I really don't know. Sameer की जो माता जी हैं जी, वो बेशक मुस्लिम थी और उन्होंने भी अपने रिलीजन को कन्वर्ट किया था शादी के वक्त, वो भी हिंदू बनी थी, उसका भी डॉक्यूमेंट हम लोगों ने प्रेस के सामने बताया हुआ है। तो इस यहाँ पे अभी सवाल कहाँ पैदा होता है कि जस्ट बिकॉज समीर की मम्मी मुस्लिम थी इसके लिए उसको भी मुस्लिम बनाओ, डैडी को भी मुस्लिम बना दो।
Aryan Khan Case मामले के गवाह प्रभाकर सेल ने बीते दिन दावा किया था कि आर्यन खान को छोड़ने के लिए 25 करोड़ रुपए की डील हो रही थी, जिसमें 18 करोड़ पर सहमति बनी थी, जिसमें 8 करोड़ रुपए समीर को दिए जाने थे। प्रभाकर के इन आरोपों पर sameer wankhede की पत्नी क्रांति ने सफाई दी। इस पर उनका क्या कहना है वो सुनिए।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि सारी चीजें उन्होंने कोर्ट में क्यों नहीं रखी? ये मीडिया के सामने आके मीडियाबाजी क्या कर रहे हैं? क्यों नहीं कोर्ट में रखी? ये प्रूफ देते हैं, इलेक्ट्रॉनिक प्रूफ दो या कुछ भी प्रूफ दो या पेपर दो या कोई व्हाट्सएप चैट शेयर करो, कुछ तो शेयर करो कि sameer wankhede के साथ हमारी हमारी ये बात हुई है। स्टिंग ऑपरेशन कर लो। नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि वो एक ईमानदार ऑफिसर है। और ये मैं डंके की चोट पे बोलती हूँ कि कोई प्रूफ लाके बता दे मेरे हस्बैंड के बारे में।
Aryan Khan Case में समीर पर यह भी आरोप लग रहे हैं कि समीर बॉलीवुड को टारगेट कर रहे हैं। इस पर उनकी पत्नी ने साफ किया कि समीर किसी भी एक को टारगेट नहीं कर रहे, जहां भी ड्रग्स है वहां वो टारगेट करते हैं।
तो हर एक उस इंसान को या उस जगह को या उस इंडस्ट्री को टारगेट आ, आ, करते हैं जहां पे ड्रग्स का कारोबार होता है। वो बॉलीवुड को बिल्कुल भी टारगेट नहीं कर रहे। कल को कोई कॉर्पोरेट ऑफिस में मिल गया ड्रग तो आप बोलोगे वो कॉर्पोरेट को टारगेट टारगेट करता है? नहीं, आप ऐसा नहीं बोलोगे, करेक्ट ना?
महाराष्ट्र के मंत्री और NCB के नेता नवाब मलिक पिछले लंबे समय से वानखेड़े पर सवाल खड़े करते रहे हैं। वह लगभग रोजाना ही कोई न कोई नई जानकारी देकर वानखेड़े पर आरोप लगाते हैं। मलिक ने ताजा हमले में एक बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी को साझा किया और दावा किया कि यह सर्टिफिकेट sameer wankhede का है। इस पर sameer wankhede के पिता ज्ञानदेव वानखेड़े ने साफ किया, उनके नाम में दाऊद कैसे जोड़ा गया ये पता नहीं। उन्होंने बताया कि ये फर्जी सर्टिफिकेट है। उनका क्या कहना है वो सुनिए।
ये 100% नवाब मलिक करवा रहे हैं, नहीं तो हमारे से कोई लेना देना नहीं है। 15 साल से अभी तक ना मेरे फैमिली पे, ना मुझ पर, ना मेरे बहू पे, ना बेटी पे, ना बेटे पे कोई इल्जाम नहीं है। मैं 35 साल काम किया हूं, आज तक कोई उंगली नहीं उठाया है। तो आज ये इसके दामाद को अरेस्ट करने के बाद आठ महीना जेल में रहने के बाद ऐसी कौन सी उसका प्यार आया जो कि ड्रग के तरफ से बात करता है। sameer wankhede की यूनिफॉर्म उतार दूंगा, उसका जाति अलग है, उसका आ, बाप का नाम दाऊद है। ये तो शर्म की बात है, खुद को शर्म आना चाहिए। मैंने तो सब प्रूफ के साथ सब लोगों को बताया, मेरे पास बचपन से सर्टिफिकेट्स है कॉलेज के, स्कूल्स के, रिटायरमेंट के। तो ये शर्म आना चाहिए ऐसी बात बोलने को। और ये उम्र में मेरे को सर्टिफिकेट दिखाने लगा रहा है, उसकी हिम्मत कैसी है, है कौन चीज वो? मेरा इंटरव्यू लेने के बजाय आपने उसका इंटरव्यू लेना चाहिए, कहां से आया वो, एक भंगार में काम करने वाला आदमी, भंगार आदमी कहां से सोना बनाया उसने, कहां एसपी ज्वाइन किया, कैसा पलटी मार के राष्ट्रवादी में गया, पांच साल क्या मिनिस्टर होके क्या क्या किया उसने, उसका इंक्वायरी करो।
बता दें कि आर्यन खान ड्रग्स केस मामले की जांच जारी है। sameer wankhede इस बीच मुंबई से दिल्ली NCB हेड ऑफिस भी आए हैं। sameer wankhede ने एक एफिडेविट के जरिए कोर्ट में बताया था कि उन्हें धमकी दी जा रही है और कई झूठे आरोप भी लगाए जा रहे हैं। हालांकि जांच अभी जारी है। newstak ब्यूरो।